दोस्तो आज मैं आप लोगों को स्वस्त रहने के लिए बहुत सारा टिप्स देने वाला हूँ दोस्तो आम लोग अपने दिन चेरह में बहुत सी ऐसी गलतिया करते हैं जिससे हमारा सरीर को बहुत नुक्सान पहुशता है और हमारा एल्थ भी खराब हो जाता है और मैं इस वीडियो में आप लोगों को या भी बताऊंगा कि हेल्थी रहने के लिए हम लोगों को डेली क्या करना चाहिए तो चलो शुरू करते हैं आज का या इंट्रेस्टिंग वीडियो दोस्तो पहले तो हमें सुबह चार से पांच बजे के बीच सोकर उड़ जाना चाहिए और सुबह खाले पेट लगबग एक या डेड़ लिटर गुनगुना पानी पीना चाहिए फिर इसके बाद हमें टालना चाहिए वायाम वजीम भी करना चाहिए इसके अलावा चार से पांच मिनट तक हमें मेडिटेशन भी करना चाहिए जिससे हमारा मस्तिस्क सांत वर एकागरिचित रहता है इसके अलावा लोग सुबह सुबह खाली पेट चाय पी लेते हैं पर ऐसा नहीं करना चाहिए और सुबह अच्छी तरीके से ब्रस मंजन करके असनान कर लेना चाहिए तथा पानी को तावल से अच्छी तरीके से साफ कर लेना चाहिए तथा इसके अलावा सुबह निकलने से एक या दो गंटे बाद नास्ता कर लेना चाहिए जिसमें बदाम, अकरोड, चनावा, फल होना चाहिए तथा 10 से 11 के बीच पेड़ भर खाना खाना चाहिए जिसमें प्रोटीन, वसावा, कार्बोहाइट्रेट की मातरा बहुत ज़्यादा होनी चाहिए जिससे हमारे सरीर को उर्जा मिले और कारे करने की सक्ति प्रदानों और खाना को तब तक नहीं निगलना चाहिए जब तक वो लिक्वीट में न हो जाए तथा इसके बावजूद जूस, दूद, दरी को भी पी लेना चाहिए दोस्तो एक और जुरूरी बात, हमें खाना खाने के तुरंत बाद पानी को ज़्यादा नहीं पीना चाहिए या तो 30-35 मिनट पहले या बाद में पानी को पीना चाहिए जिससे या खाना को नहीं पचा पाते हैं हाँ, पर खाना खाते से में थोड़ा थोड़ा पानी पी सकते हैं तता दोबवर को खाना खाने के बाद थोड़ा सा आराम करने ना चाहिए तता हमें थोड़ा ऐसा काम करना चाहिए या ऐसा खेल खेलना चाहिए जिससे हमें ज़्यादा से ज़्यादा पसीना हो तथा रात्र में खट्टे फल जूस वा लसी को नहीं पीना चाहिए रात्र में केवल दूद को पीना चाहिए जिससे बहुत ही अच्छी नहीं दाती है तथा रात्र में खाना खाने के बाद लगबग 500 कदम जरूर चले और हमारे सरीर को रिलैक्स रखने के लिए 6-7 गंटे तक सोना बहुत ही जरूरी है और हमें ज्यादा चीनी मैदा सफेद नमक वह तीखी चीज़ों को नहीं खाना चाहिए बलकि खाने में हमें सेना नमक का प्रयोग करना चाहिए कभी भी कॉल्डरिंग वह फ्रीज का पानी वह फास्ट फूड को नहीं खना चाहिए तथा कभी तो दोस्तों यह थी तो दोस्तों यह थी हमारे स्वरीर को स्वस्त रखने के रिए कुछ महत्पूर्ट ट्रिक मैं उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको बहुत अच्छा लगा होगा तो इसी तरह के इंट्रेस्टिंग वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक